Moving forward students discuss करते हैं थॉरली Phenols को। स्टूडेंट्स लाइक हमने डिस्कस किया था चैप्टर के बिल्कुल स्टार्ट में कि आप वाटर मॉलिक्यूल का एक हाइड्रोजन को रिप्लेस कर दें बेंजीन रिंग के साथ तो आपके पास फिनोल का स्ट्रक्चर आ जाता है। In organic chemistry phenol sometimes are called as phenolics are a class of chemical compounds consisting of one or more hydroxyl group या hydroxyl bond directly bonded to aromatic hydrocarbon group. यानी कि स्टूडेंट्स आपके पास Phenols एक क्लास ऑफ compounds हैं जो कि एग्जिस्ट करते हैं। स्टूडेंट्स Phenols का एक जनरल सा इंट्रोडक्शन ले लेते हैं। सबसे पहले इनको बनाया था सिंथेटिकली, इनको लैब में बनाया था रूंग ने। Then students melting point of phenol आपके पास 41 डिग्री सेल्सियस है, बॉइलिंग पॉइंट आपका 182 डिग्री सेल्सियस है फिनोल का। And then students simplest example phenol की फिनोल ही है जिसको कॉमनली कहा जाता है कार्बोलिक एसिड। स्टूडेंट्स Phenols की फंडामेंटल इंपॉर्टेंस हमारी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज़ में और डिसइंफेक्टेंट इंडस्ट्रीज़ में बहुत ज़्यादा है। वो इसलिए क्योंकि आप इनको ज़्यादातर यूज़ कर सकते हैं as a disinfectant in hospitals and washrooms, यानी कि आपको ये मुख्तलिफ सैनिटरी से रिलेटेड, सैनिटेशन से रिलेटेड आपको जो प्रोडक्ट्स होती हैं उनके अंदर एज अ मेजर कॉन्स्टिट्यूएंट ये प्रेजेंट होते हैं। उसके अलावा students they are characterized by their characteristic phenolic odour, जिसको हम physical properties में फर्दर डिस्कस भी करेंगे। स्टूडेंट्स सबसे पहले स्टार्ट करते हैं नेमिंग ऑफ Phenols से, यानी कि कौन से वो रूल्स हैं जिनके थ्रू हम Phenols को नेम कर सकते हैं, यानी कि नॉमेनक्लेचर। स्टूडेंट्स नॉमेनक्लेचर में आप देख सकते हैं अपने सामने कि कुछ कॉमन नेम्स गिवन हैं। कॉमन नेम्स को हम कैसे आईयूपैक नेम्स की फॉर्म में लिख सकते हैं, इसको हम स्टडी करेंगे। उससे पहले हम स्टूडेंट्स देखते हैं हमारे पास स्ट्रक्चर्स हैं कुछ फिनोल के, देन कैटाकोल के, रिसोर्सिनॉल के एंड देन हाइड्रोक्विनोन के। अब स्टूडेंट्स ये तीनों आपके पास एक तरह से सेम तरह के सब्सटीट्यूएंट प्रेजेंट हैं, लेकिन उनके नेम्स डिफरेंट हैं, कॉमन नेम्स डिफरेंट हैं। स्टूडेंट्स याद रखिएगा, हमने पहले भी एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स की केस में डिस्कस किया था कि आपके पास एक पूरी बेंजीन रिंग के अंदर ऑर्थो, मेटा और पैरा पोजीशंस होती हैं। अब आपके पास जो फिनोल है वो तो पेरेंट कंपाउंड के तौर पे एग्जिस्ट करता है, लेकिन इसके ऊपर मुख्तलिफ सब्सटीट्यूशंस हो सकती हैं। अब जब स्टूडेंट्स इसके ऊपर सब्सटीट्यूशंस होंगी तो हम क्या करेंगे, हमें इनको नेम करना पड़ेगा अकॉर्डिंग टू दैट सब्सटीट्यूशंस। अब स्टूडेंट्स जो हम काउंटिंग कर रहे होंगे स्टार्ट, वो हम यहाँ से कर रहे होंगे 1 2 3 4 देन 5 एंड 6। यानी कि स्टूडेंट्स अगर हम कैटाकोल की बात करें तो इसकी सेकंड पोजीशन पे हाइड्रोक्सिल ग्रुप अटैच है, यानी कि मैं ये कह सकती हूँ ये है 1 2 डाई हाइड्रोक्सी बेंजीन। बिल्कुल इसी तरह स्टूडेंट्स 1 2 3, मैं ये कह सकती हूँ कि ये है 1 3 डाई हाइड्रोक्सी बेंजीन। बिल्कुल इसी तरह स्टूडेंट्स आपके पास हाइड्रोक्विनोन के लिए है कि मैं इस तरह से कह सकती हूँ कि ये है 1 2 3 4, यानी कि ये है 1 4 डाई हाइड्रोक्सी बेंजीन। अब स्टूडेंट्स आपके पास, आपके सामने एविडेंट है कि ये ऑर्थो पोजीशन पे सब्सटीट्यूशन है, ये मेटा पोजीशन पे सब्सटीट्यूशन है, ये पैरा पोजीशन पे सब्सटीट्यूशन है। यानी कि स्टूडेंट्स आपके पास ये ऑर्थो हाइड्रोक्सी है, देन ये आपके पास मेटा हाइड्रोक्सीफिनोल है, देन ये आपके पास पैरा हाइड्रोक्सीफिनोल है। देन स्टूडेंट्स मूविंग फॉरवर्ड हम एक और एग्जांपल डिस्कस करते हैं नाइट्रोफिनोल्स की केस में। नाइट्रोफिनोल्स की केस में स्टूडेंट्स आपके पास वन, आपके पास ये टू नाइट्रोफिनोल है, देन स्टूडेंट्स आपके पास थ्री नाइट्रोफिनोल है, देन ये आपके पास फोर नाइट्रोफिनोल है, यानी कि टू थ्री फोर नाइट्रोफिनोल। और उसके अलावा स्टूडेंट्स आप याद रखिएगा कि ये ऑर्थो पोजीशन पे सब्सटीट्यूशन है, देन मेटा पे, देन पैरा पे, ये आपके पास ऑर्थो नाइट्रोफिनोल है, देन मेटा नाइट्रोफिनोल है, देन पैरा नाइट्रोफिनोल है। उसके बाद स्टूडेंट्स अगर तीनों आपकी जो पोजीशंस हैं उन पे सब्सटीट्यूशन है तो आप कैसे लिखेंगे इसको, two four six, two four six tri nitrophenol, two four six tri nitrophenol. Students commercially हम इसको टीएनटी कहते हैं। ये कंपाउंड बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गेनिक कंपाउंड है, अगर इसको एक्सप्लोसिव्स में यूज़ किया जाए तो टीएनटी कहते हैं। कॉमन नेम स्टूडेंट्स इसका है पिक्रिक एसिड। देन स्टूडेंट्स हमने डिस्कस किया नॉमेनक्लेचर को, अब हम डिस्कस करते हैं स्ट्रक्चर और physical properties को वन बाय वन। स्टूडेंट्स याद रखिएगा कि आपके पास जो ऑक्सीजन एटम यहाँ पे है, एग्जिस्ट कर रहा है, वो डायरेक्टली अटैच्ड है S P two hybridized aromatic carbon atom के साथ और एक हाइड्रोजन एटम के साथ ये अटैच्ड है थ्रू सिग्मा बॉन्ड। अब स्टूडेंट्स दोनों के साथ ये सिग्मा बॉन्ड्स बनाता है, ये दोनों बॉन्ड्स पोलर होते हैं, यानी कि ये ओ एच बॉन्ड भी पोलर है, और वो क्यों पोलर है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस की वजह से। ये बॉन्ड भी पोलर है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस की वजह से। उसके अलावा स्टूडेंट्स एक टर्म है जिसको मैं बोलूँगी, वो है conjugation of an unshared electron pair. Students एक अनशेयर्ड इलेक्ट्रॉन पेयर की कॉन्जुगेशन की वजह से, यानी कि मूवमेंट की वजह से हम इसकी एसिडिटी को रिलेट करते हैं इसकी रिंग के साथ, जिसको हम फर्दर आगे डिस्कस भी करेंगे। उसके अलावा स्टूडेंट्स physical properties डिस्कस करते हैं। ये एक कलरलेस क्रिस्टलीन सॉलिड की फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं। इनकी कैरेक्टरिस्टिक फिनोलिक ओडोर होती है, पॉइजनस होते हैं, आपकी स्किन पे अगर इसका सोल्यूशन इन कांटेक्ट आ जाए तो ब्लिस्टर्स कॉज करेंगे। उसके अलावा स्टूडेंट्स ये स्पैरिंगली सोल्यूबल इन वाटर है, पिंक सोल्यूशन देता है। लेकिन स्टूडेंट्स 68.5 डिग्री सेल्सियस तक अगर आप हीट करें उससे ज़्यादा टेम्परेचर पे सोल्यूशन क्लियर हो जाएगा, यानी कि फिनोल सॉल्यूबल हो जाएगा वाटर के अंदर। उसके अलावा स्टूडेंट्स इसको डिसइनफेक्टेंट्स के तौर पर यूज़ किया जाता है।